दोस्तों ये खड़ी है आपके सामने brand new KTM Duke 200 and brand new KTM Duke 250। दोनों ही बाइक दोस्तों इंडियन मार्केट की एक बहुत ज़्यादा पॉपुलर बाइक है। दोनों बाइक को इंडियन मार्केट में बहुत ज़्यादा जो है पसंद किया जाता है। अब जाहिर सी बात है पसंद क्यों नहीं जाया किया जाएगा भाई, KTM ने बनाया ही ऐसी बाइक है। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम दोनों बाइक का जो है डिटेल कंपैरिजन करने वाले हैं कि दोनों बाइक में आपको क्या क्या डिफरेंस देखने को मिलता है, कितना पावर डिफरेंस है, कितना माइलेज डिफरेंस है, कितना प्राइस डिफरेंस है, जो कि सबसे इंपॉर्टेंट है। ये सारी चीज़ आपको मैं डिटेल कंपैरिजन में मतलब कंपैरिजन बताने वाला हूँ। सो I hope दोस्तों ये वीडियो जो है आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग एंड बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आप ये दोनों बाइक का डिटेल कंपैरिजन देखना चाहते हैं तो इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिएगा। डिटेल में आपको मैं सारी चीज़ें बताने वाला हूँ। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर चैनल पे पहली बार आए तो प्लीज़ सब्सक्राइब करिएगा, बेल के आइकन को ऑन कर लीजिएगा ताकि ऐसी ही इंटरेस्टिंग वीडियो के नोटिफिकेशन भी आप तक पहुँचते रह सके एंड आप मेरे वीडियो से अपडेट रह सकें। तो चलिए फिर आज की इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले दोस्तों बात कर लेते हैं इस बाइक के दोनों बाइक के प्राइस के बारे में। दोनों बाइक में आपको कितना प्राइस डिफरेंस देखने को मिलता है। अब जाहिर सी बात है, कोई भी चीज़ लेने वाले लेने की सोच रहे हैं तो सबसे पहले अपने बजट के बारे में सोचते हैं, हमारे पास पैसा कितना है। जितना हमारे पास पैसा होता है, जितना हमारे पास बजट होता है, उसके हिसाब से हम किसी चीज़ को डिसाइड करते हैं। दोस्तों आपको बता दूं अपनी जो duke 250 है वो आपको एक शोरूम नहीं, डायरेक्ट आपको ऑन रोड बताता हूँ, वो ऑन रोड प्राइस आती है लगभग दो लाख अस्सी हज़ार रुपये। जी हाँ, दो लाख अस्सी हज़ार जो आपको ऑन रोड प्राइस देखने को मिल जाती है। फिर दोस्तों अगर मैं बात कर लूँ कर लूँ तो 200 के बारे में, 200 अपनी ऑन रोड प्राइस आती है लगभग two hundred on road price आ रही है लगभग one lakh sorry two lakh thirty two thousand, दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास, दो लाख बत्तीस हज़ार रुपये के आसपास की आपको ऑन रोड प्राइस अपनी KTM Duke 200 देखने को मिल जाती है। यानी कि दोनों को प्राइस कंपैरिजन करें तो लगभग फिफ्टी थाउजेंड, पचास हज़ार रुपये के आसपास का जो प्राइस डिफरेंस है दोस्तों आपको दोनों बाइक में देखने को मिल जाता है। ठीक, चलिए अब आ जाते हैं दोनों के डिटेल कंपैरिजन में। दोनों के सबसे पहले हम फ्रंट में आएंगे। फ्रंट में मैं दोनों की लाइट आपको ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए मैंने 200 की लाइट ऑन कर दी, मैंने 250 की लाइट ऑन कर दी। ठीक, अब आप देखेंगे दोस्तों सबसे पहले दोनों का एलईडी डीआरएल लाइट, ये आप देख सकते हैं 200 में आपको यहाँ पे एलईडी डीआरएल लाइट आपको देखने को मिलती है, 250 में सॉरी, एंड 200 में आपको ये एलईडी डीआरएल लाइट देखने को मिलती है, जो कि पुराना मॉडल है और ये नया मॉडल है। बाकी आप नीचे कमेंट करके बताइए कि दोनों की में आपको किसका एलईडी डीआरएल लाइट ज़्यादा बेहतर लग रहा है। मुझसे पूछेंगे तो मैं बोलूँगा कि 200 का जो लाइट है दोस्तों वो ज़्यादा बेहतर मतलब बेहतर लग रहा है एज़ कंपेयर टू 250। बाकी आप कमेंट करके ज़रूर बताना। मेन लाइट में दोनों में आपको फुली एलईडी लाइट मिलता है। पहले मैं आपको 250 की दिखाता हूँ। ये देखिए फुली एलईडी लाइट है, एक लो बीम आती है और एक हाई बीम आती है। लाइट की इल्यूमिनेशन प्लस जो विजिबिलिटी है आपको बहुत बेहतर देखने को मिलेगी। यहाँ पे 200 में भी आपको फुली एलईडी लाइट मिलता है, इसको भी पास मार के दिखाता हूँ, you can see.
देखिए यहाँ पे भी आपको फुल एलईडी लाइट देखने को मिल रहा है। कंपनी ने यहाँ पे जो लाइट दी है ये भी लाइट बहुत ज़्यादा अच्छी है, पुरानी मॉडल की लाइट है। बाकी आप कमेंट करना कि दोनों में आपको किसकी लाइट ज़्यादा अच्छी लगती है। जो टनल सिंगल लैप है वो आपको यहाँ पे एलईडी मिलेंगे, दोनों के सेम टनल सिंगल लैप जो कि केटीएम में बहुत पहले से आ रहे हैं। ठीक, चलते हैं दोनों के फ्रंट सस्पेंशन की तरफ। दोस्तों फ्रंट में अपनी जो 250 इसमें आपको डब्ल्यूपी के एपेक्स वाले सस्पेंशन मिल जाते हैं। कंपनी ने काफ़ी अच्छे सस्पेंशन दिया है। तो आपको 43 mm के यूएसडी यानी कि अपसाइड डाउन जो सस्पेंशन है इस बाइक में देखने को मिल जाएगा 43 mm के। एंड अपनी जो 200 है इसमें भी आपको 43 mm के डब्ल्यूपी के सस्पेंशन है। बट दोस्तों जो 250 ना उसमें आपको ज़्यादा बेहतर सस्पेंशन मिल रहा है क्योंकि वो डब्ल्यूपी के एपेक्स वाले हैं और इसमें आपको नॉर्मल मिलते हैं, तो ये थोड़ा सा डिफरेंस आपको मिलेगा। बात कर ले टायर साइज़ के बारे में दोस्तों, अपनी जो टू हंड्रेड टू हंड्रेड है सॉरी टू फिफ्टी इसमें आपको फ्रंट में वन वन जीरो सेवेंटी का टायर है। अपनी जो 200 है इसमें भी आपको वन वन जीरो सेवेंटी का टायर साइज़ देखने को मिलता है। बात करें ब्रेकिंग के बारे में, देखिए वैसे तो ब्रेकिंग में कोई बहुत बड़ा फ़र्क नहीं, बट फ़र्क है, ठीक है। देखिए वैसे तो दोनों में आपको dual channel anti lock braking system आपको दोनों बाइक में देखने को मिलता है। जो एबीएस है जो कि डुअल चैनल एबीएस आपको दोनों बाइक में देखने को मिलता है, बट प्लेट साइज में फ़र्क है। 250 में आपको 320 mm का डिस्क प्लेट देखने को मिल जाता है। आपकी जो 200 है इसमें आपको 300 mm का जो डिस्क प्लेट है दोस्तों वो आपको देखने को मिल जाता है। तो ये फ़र्क जो आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। चलिए बात करें अब इंजन स्पेसिफिकेशन के बारे में। दोस्तों 200 में one double nine point five C C का liquid cool four stroke D O S C single cylinder जो इंजन है वो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। टू टू फिफ्टी में टू फोर्टी नाइन सी सी का L C four C liquid cool single cylinder engine आपको देखने को मिलता है। बात करें पावर एंड टॉर्क के बारे में दोस्तों अच्छे से समझिएगा, 250 मैक्सिमम पावर में 31 का पीएस पावर जनरेट करती है, 25 का टॉर्क जनरेट करती है। 200 जो है लगभग 25 पीएस का पावर जनरेट करती है, 19.3 का टॉर्क जनरेट करती है। यानी कि 200 में जितना पावर है उतना तो 250 में सिर्फ टॉर्क मिलता है, इसका पावर ज़्यादा है। तो जाहिर सी बात है यहाँ पे आपको 250 की जो पावर एंड परफॉर्मेंस है दोस्तों आपको ज़्यादा बेहतर मिल रही है एज़ कंपेयर टू 200, क्योंकि यह है भाई 200 और ये है भाई 400, ये फ़र्क तो आपको दोनों में देखने को मिलेगा मिलेगा। ठीक, बाकी दोनों में आपको लिक्विड कूल इंजन मिलता है। आप देख पा रहे हैं 200 का रेडिएटर है और यहाँ पे आपको 250 का रेडिएटर मिलता है, जो कि आपको देख पा रहे हैं कर्व टाइप में थोड़ा सा मिलता है। इसका जो रेडिएटर है ज़्यादा बेहतर है एज़ कंपेयर टू 200, क्योंकि नया रेडिएटर है। बाकी देखिए 250 में आपको ना तीन चीज़ें जो मिलेगी वो चीज़ें आपको जो है अपनी 200 में नहीं मिलता। सबसे पहला स्लीपर क्लच, दूसरा है इसमें क्विक शिफ्टर और तीसरा है इसमें राइड बाय वायर। ये तीनों चीज़ आपको 200 में नहीं मिलता, इस बात का आप ध्यान रखिएगा। बाकी छः गियर आपको ज़रूर दोनों में देखने को मिलेगा। दोनों बाइक में E twenty B S six norms वाला जो इंजन है वो आपको देखने को मिल जाता है। ठीक, तो ये तो दोस्तों दोनों बाइक का डिटेल इंजन स्पेसिफिकेशन। चलिए बात कर ले दोनों बाइक के माइलेज एंड परफॉर्मेंस के बारे में। दोस्तों माइलेज आपके राइडिंग स्किल पे भी डिपेंड करता है, आप कैसा राइड करते हैं। जैसे आप ज़्यादा हाई हाइपर राइड करते होंगे, नॉर्मल करते होंगे, हर किसी के राइड करने का तरीका अलग होता है। बाकी अपनी जो 250 है वो आपको लगभग आपको जो माइलेज निकाल कर देती है देती है लगभग 35, 200 लगभग 40 का माइलेज ऑफर कर देती है। जीरो टू हंड्रेड में 200 को लगभग लगते हैं दोस्तों 10 सेकेंड और अपनी 250 को लगभग लगते हैं only 8.5 second. Top speed 250 की है 150 किलोमीटर पर आवर, 200 की लगभग 140 किलोमीटर पर आवर के आसपास की टॉप स्पीड आपको देखने को मिल जाती है। अब आते हैं दोस्तों दोनों के रियर प्रोफाइल की तरफ। टेल लाइट में दोस्तों रियर में ना दोनों में आपको एलईडी मिलेगी, बट अपनी 250 की लाइट ना थोड़ी सी ज़्यादा ब्राइट है। मैं आपको ऑन करके दिखाता हूँ। देखिए मैंने 200 की लाइट ऑन की और यहाँ पे दोस्तों मैंने 250 की लाइट ऑन करता हूँ, ठीक। देखेंगे, देखिए इसकी टेल लाइट थोड़ी ज़्यादा ब्राइट निकल के आती है और इसकी टेल लाइट थोड़ी कम ब्राइट है। तो 250 में नई टेल लाइट है तो उसका प्लस पॉइंट है कि वो थोड़ी सी ज़्यादा आपको ब्राइट देखने को मिल जाती है, ठीक। दोस्तों टायर साइज में ना रियर में दोनों बाइक में 150 60 के टायर साइज देखने को मिलेंगे। रियर में दोनों में 230 mm का डिस्क प्लेट है, बट एक चीज़ का फ़र्क है, 200 में आपको पुरानी वाली डिस्क प्लेट मिलती है और 250 में आपको नई वाली डिस्क प्लेट मिलती है। एग्जॉस्ट दोनों वेंडर पे लिए, देख पा रहे हैं ये 200 का एग्जॉस्ट है, you can see, आप देख सकते हैं, ठीक। और ये आपको 250 का एग्जॉस्ट देखने को मिलेगा। बात करें सस्पेंशन के बारे में दोस्तों 200 में डब्ल्यू पी के मोनोसॉक सस्पेंशन देखने को मिलते हैं, बट वो बीच साइड में है, मतलब एकदम बीच में है उसके माउंटेन, बीच माउंटेन जिसे हम कहते हैं सेंटर माउंटेन। 250 में आपको डब्ल्यू पी के एपेक्स वाले सस्पेंशन मिलते हैं मोनोसॉक, लेकिन ये साइड माउंटेन है, ठीक है, साइड में माउंटेड है और बीच सेंटर में माउंट है। और एक चीज़, ये जो सस्पेंशन है थोड़े से बड़े हैं, थोड़े से यूज है, हैवी है एज़ कंपेयर टू 200। देखिए अच्छे से देखिएगा, ये आपको फ़र्क पता चलेगा, ठीक। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों अब दोनों के सीट के बारे में। तो ये 250 की सीट स्प्लिट आती है एंड 200 की सीट भी आपको स्प्लिट देखने को मिलेगी। टैंक डिजाइन 200 का कुछ इस टाइप का मिलता है, 250 का कुछ उस टाइप का मिलता है। अब चलते हैं स्पीडोमीटर की तरफ। दोस्तों 200 में आप देख पा रहे हैं कि यहाँ पे आपको जो है ना फुली डिजिटल मीटर आपको इसमें देखने को मिलेगा। इसमें आपको फीचर है वो आपको काफ़ी सारे देखने को मिल जाते हैं। जैसे यहाँ पे टेकोमीटर है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं, यहाँ पे गियर इंडिकेटर है, ये इसका स्पीडोमीटर है, साइड स्टैंड इंडिकेटर है, यहाँ पे इंजन टेम्परेचर है, यहाँ पे क्लॉक है, प्लस इंजन मालफंक्शन लाइट आपको इस बाइक पे देखने को मिलेगा और यहाँ पे आपको एक इन्फो मिल जाता है। Engine malfunction light shift RPM limiter का ही, यहाँ पे एबीएस की लाइट मिलेगी, ठीक। स्पीडोमीटर में और कुछ फीचर है, जैसे फ्यूल रेंज आ जाता है, ट्रिप वन ट्रिप भी, रोड यानी कि एबीएस उसे चेंज कर सकते हैं, सर्विस है, एक्चुअल एफसी है और आपको एक कॉमन फीचर मिलेंगे। ब्लूटूथ ब्लूटूथ का कोई ऑप्शन इसमें नहीं मिलता। स्विचेस में pass switch, turn single lap, speedometer, turn single lap, low beam high beam, horn, engine kill switch और एक सेल्फ का स्विच मिल जाता है। अब चलते हैं हम अपनी 250 की तरफ। दोस्तों 250 का कोई कंपेयर नहीं, क्योंकि इसमें आपको डायरेक्ट जो है ना टीएफटी नहीं सॉरी एलसीडी पैनल आपको देखने को मिलेगा, जिसमें आपको जो फीचर है वो आपको काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलेंगे। सबसे पहले एक क्लॉक है, यहाँ पे आप देख पा रहे हैं गियर इंडिकेटर है, जिसका टेकोमीटर है जिसे आरपीएम मीटर कहते हैं, इंजन टेम्परेचर है, ये फ्यूल इंडिकेटर है, इंजन टेम्परेचर हमें लो मीडियम हाई दिखाता है, ओडोमीटर आपको यहाँ पे मिलता है, प्लस एबीएस दिखा रहा है, ठीक, एबीएस का मोड है वो, ठीक है, जिसे आप सुपर मोड है रोड में डाल सकते हैं। स्पीडोमीटर और स्पीडोमीटर में और भी फीचर है, दिखाता हूँ आपको। ABS trip mode info, bike info में engine temperature, range, battery, odo, service. उसके बाद यहाँ पे ट्रिप इन्फो देख पा रहे, ट्रिप इन्फो है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे ऑडियो टाइमर है, उसके बाद यहाँ पे लैप टाइमर है। उसके बाद सेटिंग्स में और फीचर मिलेंगे like favourite, quick selector, connectivity, quick shifter, shift light, extra function, units और यहाँ पे एक्स्ट्रा फंक्शन मिलेगा, ठीक। तो फीचर जाहिर सी बात है इसमें बहुत ज़्यादा है। स्विचेस में पाँच switch, speedometer controller, turn signal left horn, एक आपको हज़ार का स्विच मिलता है 250 में, इंजन किल स्विच प्लस एक सेल्फ स्विच आपको बाइक में मिल जाता है। सो तो दोस्तों brand new KTM Duke 200 versus brand new KTM Duke 250 का Detailed Comparison. अब आप लोग कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको कौन सी अच्छी लगी। मेरे हिसाब से दोस्तों आपको 250 के साथ में जाना चाहिए। सो उम्मीद करता हूँ आपको एक छोटे से इंटरेस्टिंग वीडियो अच्छी लगी। वीडियो अच्छी लगी तो एक लाइक करना, चैनल पे पहली बार आए तो सब्सक्राइब कर लेना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। लव you all, जय हिंद, वंदे मातरम।